हेलो एवरीवन, आज है 25 अक्टूबर और आज के इस वीडियो में हम 25 अक्टूबर से बनने वाले करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे। चलिए रिवीजन कर लेते हैं। कल की क्लास में हमने देखा था कि वियतनाम के नए राष्ट्रपति लुओंग कुओंग बने हैं। 2024 में WHO ने अभी हाल ही में इजिप्ट को मलेरिया मुक्त घोषित किया। एशियन डेवलपमेंट बैंक का 69 नंबर का मेंबर कंट्री बना है इजराइल। भारत पाकिस्तान के बीच अभी हाल ही में करतारपुर साहिब कॉरिडोर को लेकर के जो समझौता था ये पाँच वर्ष एक्सटेंड किया गया है। एचएसबीसी की पहली महिला सीएफओ बनी है पैम कौर। और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा मैचेस खेलने वाली पहली महिला खिलाड़ी बनी है सूजी बेट्स। हाल ही में इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन का एक सौ इक्यासीवां मेंबर बना है जमैका। अठारहवें नंबर का प्रवासी भारतीय दिवस आयोजित किया जाएगा भुवनेश्वर में। और इसके अलावा जो आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक हालिया रिलीज किया गया इसमें इंडिया है 84 में। संयुक्त राष्ट्र दिवस ये ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर को मनाया गया। तो ये सभी क्वेश्चंस हमने कल पढ़ लिए थे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला सवाल। सवाल है, दलित उपकोटा लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना? तो ये भी हाल ही में बन गया है हरियाणा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। हरियाणा दलित समुदाय के लिए उपकोटा लागू करने वाला पहला राज्य है जिसमें अनुसूचित जातियों का उपवर्गीकरण किया गया है। और हरियाणा के इस फैसले का पर्पस है जो वंचित अनुसूचित जातियां हैं इन्हें रोजगार के क्षेत्रों में जो इनका कम प्रतिनिधित्व है इनके स्तर को सुधारना है। और इसके तहत सरकारी नौकरियों में और शिक्षा में जो एससीज हैं यानी कि अनुसूचित जातियां हैं इन्हें 20% का रिजर्वेशन दिया जाएगा। हरियाणा की राजधानी चंडीगढ़ मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी दोबारा से बनाए गए हैं। राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय, सुल्तानपुर कलेसर दो महत्वपूर्ण यहाँ के नेशनल पार्क हैं। सभी फसलों पर एमएसपी देने वाला ये पहला राज्य है। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव यहाँ आयोजित किया गया। भारत की पहली हाइड्रोजन ट्रेन यहाँ चलाई जाएगी। उत्तर भारत का पहला परमाणु संयंत्र और इंटरनेशनल सोलर अलायंस का मुख्यालय इसी गुरुग्राम हरियाणा में है। इसी गुरुग्राम में देश का पहला ग्रेन एटीएम आपने पढ़ा है, लेकिन 24/7 ग्रेन एटीएम पूछा जाए तब उड़ीसा है। सूरज कुंड मेले का आयोजन यहाँ किया गया। ब्रेस्ट कैंसर का पता करने के लिए सवेरा कार्यक्रम और हरियाणा राज्य सरकार ने अग्निवीरों को माइनिंग गार्ड और पुलिस भर्ती में 10% का रिजर्वेशन देने का ऐलान किया है। महाराष्ट्र ने अभी हाल ही में गाय को गौ माता की उपाधि दी और गौ माता की उपाधि से मतलब कि गाय को गौ माता की उपाधि देने वाला आप कह सकते हैं ये देश का पहला राज्य है। जस्ट मैंने बताया देश का जो पहला 24/7 अनाज एटीएम यानी कि ग्रेन एटीएम है ये ओडिशा में ओपन किया गया है। और सोने की एक समान कीमतें लागू करने वाला देश का पहला राज्य ये केरल है। इसके अलावा खुद का ओटीटी प्लेटफॉर्म लॉन्च करने वाला भी देश का ये पहला राज्य हो जाएगा। सवाल नंबर है दूसरा, जैव विविधता शिखर सम्मेलन कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 16 इसका आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन अभी हाल ही में कैली कोलंबिया में किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, एक जलवायु परिवर्तन को लेकर के होने वाली बैठक है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, उसे भी आप कहते हैं। पार्टीज का मतलब है कि इसमें पार्टिसिपेट करने वाले देश। तो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 16 यानी कि ये जैव विविधता पर शिखर सम्मेलन है जिसका आयोजन कोलंबिया के कैली शहर में किया जा रहा है। 21 अक्टूबर से शुरू हुआ है और ये 1 नवंबर तक चलेगा। इस सम्मेलन में विभिन्न देशों की सरकारों का प्रतिनिधि, पर्यावरण कार्यकर्ता और आदिवासी समूह पार्टिसिपेट करेंगे। इसका मेन पर्पस है प्रकृति के तेजी से जो विनाश हो रहा है इसे रोकना, क्योंकि 2024 में यदि ग्लोबली हम देखें तो प्रकृति के जो विनाश की सीमा है मतलब अपने चरम स्तर पर पहुंच गई है, इसे कंट्रोल करने के लिए ये सम्मेलन है। बात की जाए यदि न्यूयॉर्क अमेरिका की, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की बैठक यहीं आयोजित की गई थी। 79 सेशन चल रहा है ना यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का, आपको मालूम है। पेरिस फ्रांस में ओलंपिक खेलों का आयोजन किया गया। ओलंपिक और Paralympic दोनों ही यहीं आयोजित किए गए। तो ओलंपिक में मैं आपको बता दूं, भारत ने कुल मेडल जीते थे कितने? छह मेडल जीते थे, इतना बेसिक आपको मालूम है। तो इंडिया ने छह मेडल जीते थे और इंडिया इस पूरे रैंकिंग में 71 प्लेस पर था। इसमें टॉप पर था अमेरिका। और Paralympic में भारत का अब तक का सबसे बेहतरीन प्रदर्शन रहा। Paralympic में इंडिया ने 29 मेडल्स जीते, यहाँ मैं मेंशन भी कर देती हूँ। Paralympic में इंडिया ने जीते हैं 29 मेडल्स और 29 मेडल्स के साथ भारत 18वें स्थान पर था। टॉप पर इसमें कौन था? चाइना। विशाखापट्टनम भारत में मालाबार एक्सरसाइज का आयोजन किया गया। देखिए, मालाबार एक्सरसाइज के बारे में कई बार मैंने आप लोगों को बताया है कि ये क्वाड कंट्रीज के बीच होने वाली एक एक्सरसाइज है। अब ये क्वाड कंट्रीज होती क्या हैं, तो इसमें देखिए अमेरिका शामिल है, ऑस्ट्रेलिया शामिल है, जापान शामिल है और भारत भी इसका मेंबर है। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। विश्व पोलियो दिवस ये कब मनाया गया? तो पोलियो दिवस ये 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। हालांकि 24 अक्टूबर से कल हमने यूनाइटेड नेशन डे भी पढ़ा था, पोलियो डे। इस बार की थीम है हर बच्चे तक पहुंचने का वैश्विक mission, global mission to reach every child. October महीने में 1 अक्टूबर को इंटरनेशनल कॉफी डे, विश्व शाकाहारी दिवस। 2 अक्टूबर को गांधी जयंती, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस, लाल बहादुर शास्त्री जयंती। 4 अक्टूबर है विश्व पशु दिवस। 5 अक्टूबर नेशनल, माफ कीजिएगा, नेशनल टीचर्स डे है आपका 5 सितंबर। 5 अक्टूबर विश्व शिक्षक दिवस। फिर वर्ल्ड कॉटन डे आपका आएगा सात अक्टूबर। आठ अक्टूबर है इंडियन एयरफोर्स डे, विश्व डाक दिवस नौ अक्टूबर, दस अक्टूबर को राष्ट्रीय डाक दिवस और विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस ही आएगा ग्यारह अक्टूबर। तेरह अक्टूबर को प्राकृतिक आपदा न्यूनीकरण का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। विश्व मानक दिवस है चौदह अक्टूबर, विश्व छात्र दिवस है पंद्रह अक्टूबर, सोलह अक्टूबर है विश्व खाद्य दिवस, वर्ल्ड फूड डे। बीस अक्टूबर को विश्व ऑस्टियोपोरोसिस डे, चौबीस अक्टूबर हमने देखा है यूनाइटेड नेशन डे। किस राज्य में यातायाती यातायात की निगरानी के लिए एक नया सिटीजन सेंटिनल ऐप लॉन्च किया गया है? रिसेंटली ये लॉन्च किया गया है केरल के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस ऐप के माध्यम से नागरिकों को वास्तविक समय में यातायात उल्लंघन की रिपोर्ट करने में ये सक्षम बनाएगा। बात की जाए यदि केरल की राजधानी तिरुअनंतपुरम, यहाँ भारत का पहला स्पेस टेक पार्क स्थापित किया गया था और यहाँ के मुख्यमंत्री हो जाएंगे पिनरई विजयन, राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान हैं। और यहाँ से आप ये भी रिलेट कर सकते हैं कि देश की पहली एआई टीचर जिसका नाम था आयरिस, ये भी तिरुवनंतपुरम में ही लॉन्च की गई थी। तिरुओणम फेस्टिवल यहाँ मनाया गया। डिजिटल मार्केटिंग की कैटेगरी में पाटा गोल्ड अवार्ड इसने जीता। इस राज्य का नाम केरलम करने का प्रस्ताव ये भी रिसेंटली पारित किया गया। यूनेस्को के द्वारा कोझिकोड को साहित्य शहर यानी कि सिटी ऑफ लिटरेचर के रूप में मान्यता दी गई थी। याद रखें जो केरल हाई कोर्ट है ना, ये देश का पहला सौ प्रतिशत पेपरलेस हाई कोर्ट या इसे आप डिजिटल हाई कोर्ट कह सकते हैं। अपने सभी फैसलों को लोकल लैंग्वेजेस में यानी कि मलयाली लैंग्वेज में प्रकाशित करने वाला भी ये पहला एयरपोर्ट हो जाएगा। असम से यदि आप रिलेट करेंगे तो आप मोइदम से रिलेट कर सकते हैं। मोइदम्स जो कि यूनेस्को में शामिल भारत का तिरालीसवां स्थल हो जाएगा। बिहार से हाल फिलहाल में हमने बापू टावर ही याद रखा है। छह मंजिला टावर पटना में स्थापित ये किया गया है। और उत्तर प्रदेश की यदि बात की जाए तो देखिए उत्तर प्रदेश से तो रिलेट करने के लिए बहुत सारे फैक्ट हैं, जैसे कि अभी हाल ही में महाकुंभ 2025 के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अभी वेबसाइट और पोर्टल, लोगो ये सारी चीज़ें लॉन्च करी थी। अब आप लोगों के लिए जो कोर्सेस लॉन्च किए गए थे, अब डेली डेली बताना इसके बारे में ज़रूरी नहीं है। आप सभी को मालूम है कि हम कुल अभी चार बैचेस चला रहे हैं, मतलब तीन तो हैं, तीन सब्जेक्ट हैं, yearly current affair, static GK, world map, लेकिन कॉम्बो बनाया गया है थ्री डबल नाइन में ईयरली और स्टैटिक का, और पूरे सब्जेक्ट यदि आप लेते हैं तो दिवाली तक आपके लिए बम्पर ऑफर है ट्रिपल फाइव में तीनों ही क्लासेस आप परचेस कर सकते हैं। यदि आप डेमो देखना चाहें तो डेमो आपको यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट अपलोड कर दी गई है तीनों ही सब्जेक्ट की। kalyani मैम का ऑफिशियल जो ऐप है आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं, अभी तक बाय नाउ का ऑप्शन आपके सामने नहीं आ रहा था, जिसके कारण बहुत सारे स्टूडेंट परचेस नहीं कर पा रहे थे। तो डायरेक्ट लिंक पर क्लिक कीजिए, बाय नाउ का ऑप्शन आएगा और यहाँ से आप परचेस कर सकते हैं। चलिए पांचवें नंबर का सवाल है, भारत की चौथी परमाणु पनडुब्बी ये भी हाल ही में लॉन्च कर दी गई है, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम हो जाएगा एस फोर।
भारत ने विशाखापट्टनम के शिप बिल्डिंग सेंटर में अपनी चौथी परमाणु ऊर्जा से चलने वाली बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी एस फोर को लॉन्च कर दिया है। इंडियन नेवी की यदि बात की जाए तो 4 दिसंबर को ये अपना स्थापना दिवस मनाता है। नई दिल्ली में मुख्यालय और दिनेश कुमार त्रिपाठी वर्तमान में इसके अध्यक्ष हो जाएंगे। और यहाँ इंडियन नेवी का मैं डिस्कशन कर ही रही हूँ तो यहाँ से एक नाम याद होना चाहिए आपको, अनामिका राजीव का। क्या देखा है हमने? अनामिका राजीव जो है ये इंडियन नेवी की पहली महिला हेलीकॉप्टर पायलट बनी थी। अब यदि मैं कुछ इससे मिलते जुलते फैक्ट से रिलेट करूँ तो जस्ट मैंने बताया है कि देश की पहली महिला एआई टीचर आयरिस है, ओडिशा की पहली महिला एआई न्यूज एंकर है लीसा, दुनिया की पहली वैदिक घड़ी उज्जैन में स्थापित की गई विक्रम। वही उज्जैन से यदि आप रिलेट करेंगे तो निकिता पोरवाल उज्जैन से बिलोंग करती हैं, मिस इंडिया बनी है रिसेंटली। देश का पहला एआई एंटी ड्रोन है इंद्रजाल, और हेल्थ वे देश का पहला रूफ टॉप साइकिलिंग ट्रैक है पवन चित्रा, जो कि अभी हाल ही में लॉन्च किया गया भारत का पहला स्वचालित इंडोर वायु गुणवत्ता मॉनिटर है। अगला सवाल है, international film festival of India का पचपनवां संस्करण जो अभी 2024 नवंबर में आयोजित किया जाना है, इसमें कौन सी कंट्री है जो कि फोकस कंट्री चुनी गई है? आंसर इसका हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। तो देखिए अगले महीने जो international film festival of India है इसका पचपनवां एडिशन हर साल की तरह गोवा ही होस्ट करेगा, जिसकी शुरुआत 1952 में की गई थी। अब फोकस कंट्री ऑस्ट्रेलिया है जिसकी capital Canberra, currency dollar, prime minister Anthony Albanese है। कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के फैक्ट याद रखें। एक तो ये पिच ब्लैक वाला इंपॉर्टेंट है, पिच ब्लैक एक्सरसाइज जिसमें कि भारत की जो भावना कंठ है इन्होंने पार्टिसिपेट किया। ऑस्ट्रेलिया की डेक्कन यूनिवर्सिटी और वोलोंगोंग यूनिवर्सिटी गुजरात की जो गिफ्ट सिटी है, Gujarat international finance tech city में अपने कैंपस स्थापित करी हैं। फिर सीएसके यहाँ अपनी नई एकेडमी ओपन करेगा। मेगन चक्रवात ऑस्ट्रेलिया तट से टकराया है। राइट टू डिस्कनेक्ट कानून चर्चे में था। रिसेंटली मैंने आपको पढ़ाया है कि ऑस्ट्रेलिया में मोनाश यूनिवर्सिटी के जो रिसर्चर्स हैं इन्होंने दुनिया की पहली बायोनिक आंख जो कि डेवलप कर ली है। रसिया इस साल ब्रिक्स समिट 2024 होस्ट करने जा रहा है और जर्मनी हाइड्रोजन ट्रेन संचालित करने वाला दुनिया का पहला देश है। और ईरान के नए राष्ट्रपति अभी हाल ही में मसूद पेजेशकियान बनाए गए हैं, इब्राहिम राइसी के हेलीकॉप्टर क्रैश में डेथ होने के बाद। पहला जी सेवन रक्षा मंत्रियों की बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? इसका आयोजन अभी हाल ही में किया गया है इटली के नेपल्स में। Option number B right answer है। हालांकि इस साल जी सेवन होस्ट ही इटली कर रहा है। तो 19 अक्टूबर 2024 को रक्षा मंत्रियों की जो बैठक रही जी सेवन देशों के, ये यहीं पर आयोजित की गई। इटली के रक्षा मंत्री गुइटो क्रोसेटो ने इसकी मेजबानी करी है और जी सेवन इस साल इटली ही होस्ट कर रहा है। जी सेवन यानी कि ग्रुप ऑफ सेवन, सात देशों का समूह है। 1975 में स्थापना फ्रांस और जर्मनी ने की थी। अभी वैसे इसकी सात मेंबर कंट्री हैं और नाम याद रखना बहुत इजी है। यदि आप मेरे मैप की क्लास देख रहे हैं, हालांकि अभी तक एक ही क्लास पॉसिबल हो पाई है, मैंने बताया था आपको इक्वेटर के बारे में, है ना।
इक्वेटर के ऊपर यदि आप देखें तो नॉर्थ अमेरिका है, यहाँ आपका यूरोप है और यहाँ पर एशिया है। इक्वेटर के नीचे में मतलब यदि आप कंट्रीज देखेंगे तो जी सेवन की कोई भी मेंबर कंट्री इक्वेटर के नीचे नहीं है, ना तो साउथ अमेरिका है, ना तो अफ्रीका है और ना ही ओशिनिया ऑस्ट्रेलिया नहीं है। ऊपर ऊपर की कंट्री है तो याद रखना आपके लिए आसान बन जाता है। जैसे कि यदि आप मैप के थ्रू देख पा रहे हैं तो एशिया से इकलौता ऐसा देश है इसका मेंबर, कौन? जापान। एक आपने रिलेट कर लिया जापान। नॉर्थ अमेरिका से केवल कनाडा है और यूएसए है, क्योंकि मैप जब आगे आप कवर करेंगे, आज वैसे मैं नॉर्थ अमेरिका कवर कराने वाली हूँ ऐप पर, तो कनाडा, यूएसए, मैक्सिको, यही तीन मेजर कंट्री हैं जो यहाँ से आप रिलेट करते हैं, है ना। तो नॉर्थ अमेरिका से कनाडा और यूएसए केवल दो ही हैं जो कि जी सेवन की मेंबर हैं, दो ये हो गई। अब चार मेंबर कंट्री आपकी हो जाती है यूरोप से, UK, France, Germany, Italy, done. और भारत इसका मेंबर याद रखें नहीं है। ऑप्शन के थ्रू यदि हम देखें तो फिर से रिलेट करेंगे आप, ब्रिक्स समिट इस साल जो होस्ट कर रहा है ये है रशिया। हांगझू चाइना में एशियन गेम्स का आयोजन 19वें क्रम के जो एशियन गेम्स हुए थे 2023 वाले, ये चाइना के हांगझू शहर ने ही इसकी मेजबानी करी थी। और इसके अलावा आप क्या रिलेट कर सकते हैं? अच्छा, यदि आपसे पूछा जाए कि भारत ने इसमें कुल मेडल्स कितने जीते थे, तो भारत ने कुल 107 मेडल जीते थे, ठीक है। दिल्ली की यदि बात की जाए तो भारत अफ्रीका कंक्लेव का आयोजन है जो कि इसी दिल्ली में किया गया। और दिल्ली से वैसे आए दिन कोई ना कोई करंट अफेयर का फैक्टर बनता ही रहता है। जैसे कि रिलेट करेंगे तो हाल ही में India mobile congress, India mobile congress 2024 ये दिल्ली में ही आयोजित <clears throat> किया गया था। आईएमएफ ने वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए भारत का जो विकास दर है, जो अनुमान इसने पहले लगाया था यही बरकरार रखा है, 7%। आईएमएफ की यदि बात की जाए, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आप इसे कह सकते हैं। 1944 फॉर्मेशन ईयर है, याद रखें ये 1945 से एक्टिव है। वॉशिंगटन डीसी हेडक्वार्टर, क्रिस्टीना जॉर्जिवा इसकी एमडी हैं। इसकी जो डिप्टी एमडी हैं ये हो जाएंगी भारतीय मूल की गीता गोपीनाथ। और एक रिपोर्ट है जो कि इसी आईएमएफ के द्वारा रिलीज की जाती है, रिपोर्ट का नाम है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट। आगे चलते हैं। राष्ट्रीय स्तर का अमरावती ड्रोन शिखर सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ? तो जैसा कि अमरावती नाम से स्पष्ट हो रहा है, इसका आयोजन अभी हाल ही में आंध्र प्रदेश के अमरावती में किया गया था। दो दिन का ये कार्यक्रम रहा। आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती में इसका उद्घाटन मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू और केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री राम मोहन नायडू ने किया था।
शिखर सम्मेलन में विजयवाड़ा में कृष्णा नदी के तट पर 5000 से अधिक ड्रोन के साथ भारत का सबसे बड़ा ड्रोन शो आयोजित किया गया। आंध्र प्रदेश सरकार का लक्ष्य है इस शिखर सम्मेलन का लाभ उठा करके राज्य को देश की ड्रोन की राजधानी के रूप में स्थापित करना। आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती, मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू, राज्यपाल अब्दुल नजीर है। अभी हाल ही में आंध्र प्रदेश सरकार अपने मंत्रिपरिषद बैठक के लिए ई कैबिनेट प्रणाली लागू करने जा रहा है। गुलबेंकियन अवार्ड अभी हाल ही में इसने जीता है। प्राकृतिक खेती ने मानवता के लिए गुलबेंकियन अवार्ड ये आंध्र प्रदेश ने जीता। और बी आर अंबेडकर की जो सबसे बड़ी मूर्ति है विजयवाड़ा में 125 फुट ऊंची, ये स्थापित की जानी है। उस समय जब जगन मोहन रेड्डी जी थे ना, तभी इसका उद्घाटन कर दिया गया था। हैदराबाद से आप क्या फैक्टर रिलेट कर सकते हैं? देखिए हाल फिलहाल में हैदराबाद से आपने क्या रिलेट किया था कि भारत तुर्की मित्रता संघ का आयोजन अभी हैदराबाद में किया गया है। भुवनेश्वर ओडिशा में जो प्रवासी भारतीय दिवस होगा ना जनवरी के महीने में, प्रवासी भारतीय दिवस 2025 का 8 से 10 जनवरी तक भुवनेश्वर ही होस्ट करेगा। और भारत ने पहली बार हल्दी सम्मेलन की मेजबानी करी थी और ये मुंबई में आयोजित किया गया था। इसके अलावा मार्च 2023 से आप रिलेट करें तो जो मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता थी 2023 की थी, लेकिन हुई 2024 में, तो मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2024 की भारत ने 27 साल बाद होस्ट करी थी, मेजबानी मुंबई ने की थी, जिसमें कि चेक रिपब्लिक की क्रिस्टीना पिजकोवा विजेता रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, mountain mammals of the world ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसके लेखक हो जाएंगे एम के रंजीत। काफी दिनों बाद बुक्स एंड ऑथर का डिस्कशन आया, आप रिलेट कर सकते हैं। अरुंधति रॉय की यदि बात की जाए तो ये अपना संस्मरण लॉन्च करने जा रही है अगले 2025 के सितंबर में। इनकी जो रचना है गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स, इसके लिए इन्होंने बुकर पुरस्कार भी अपने नाम किया है। बुकर पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला ये थी। रस्किन बॉन्ड की बहुत सारी किताबें हैं जिसमें कि महत्वपूर्ण द ब्लू अम्ब्रेला किताब रिलेट कर सकते हैं आप। सलमान रश्दी की यदि बात की जाए तो इनकी एक फेमस किताब है जो कि अक्सर एग्जाम में पूछी जाती है, इसका नाम हो जाएगा मिडनाइट्स चिल्ड्रन। मैंने कल आपसे पूछा था नायब सैनी दूसरी बार मुख्यमंत्री बने किस राज्य के? आंसर था हरियाणा। आज का सवाल है आईएसए का यानी कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस का सातवां सत्र कहाँ आयोजित किया जाएगा? आंसर इसका जो भी आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.